हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा, राधे राधे जी। देखिए आज लड्डू गोपाल जी के लिए हम आपको इस ड्रेस को बनाना सिखाएंगे। फ्रेंड्स देखिए, देखने में काफ़ी सुंदर लगती है और आप इस ड्रेस को ऑल साइज में बना सकते हो सभी नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए। ये हमने 5 नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए बनाई है, 5 और 6 नंबर के लिए है ये, और देखने में काफ़ी सुंदर लगती है और बनाना बहुत ईजी है। ड्रेस बनाना शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड, ड्रेस बनाने के लिए चोली हमने बना ली है और चोली को हमने सिंपल ही बनाया है जैसे कि हम बनाते हैं। चोली का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट रो हमने वाइट कलर से बनाया, सेकंड और थर्ड रो हमने अलग कलर से बनाया देखिए, और फिर ऐसे बनाया है, बस हमने कलर अलग लगाए हैं। ये हमने 3 कलर से बनाई है और बनाना ऐसे ही बनाया है जैसे हम एक कलर से बनाते हैं, इसी तरीके से हमने इसको बनाया है। बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल है। अगर आपको सीखना है बनाना तो आप हमें कमेंट करके बताएं, हम अलग से वीडियो बना देंगे चोली की। और फ्रेंड्स देखिए, अब हम घेरा बनाएंगे। घेरा हम इसी कलर से बनाएंगे। देखिए पहले हम घेरे का फर्स्ट रो बनाएंगे। 1 2 3, 3 चैन बना के इसी चैन में से हमें डबल क्रोशिया बना लेना है। फिर हम नेक्स्ट चैन में से बनाएंगे 1 डबल क्रोशिया, फिर इसी में से एक और डबल क्रोशिया बना लेंगे। सभी चैन में से हमें 2-2 डबल क्रोशिया बनाना है। हम अपनी सभी ड्रेस में चोली के बाद जो हम घेरे का फर्स्ट रो बनाते हैं उसमें चाहे हम ओपन ड्रेस बनाओ या फिर क्लोज ड्रेस बनाओ, हम दोनों तरह से फर्स्ट रो में सभी चैन में से 2-2 बार डबल क्रोशिया बनाते हैं। इससे हमारे घेरे की फिनिशिंग अच्छी आती है। और देखिए मैंने ये रो कंप्लीट कर लिया है और हम इसको यहाँ से स्लिप स्टिच से जॉइंट कर लेंगे। घेरे का फर्स्ट रो हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम सेकंड रो बनाएंगे। 3 चैन बना ली मैंने, 3 चैन बना के इसी चैन में से हमें डबल क्रोशिया बना लेना है। देखिए एक ही चैन में से हमारे 2 डबल क्रोशिया हो गए। अब नेक्स्ट में से 1 डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरीके से ये हमारे 3 डबल क्रोशिया हो गई। 3 के बाद हमें यहाँ पे जो ये डबल क्रोशिया है इसके नीचे से हमें ऐसे निकालना है और डबल क्रोशिया हम बना लेंगे इस तरीके से। देखिए फिर हम जस्ट इसके देखिए फ्रेंड, जो जस्ट इसके यहाँ पे चैन है इसमें से हम 1 डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में भी 1 डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर इससे नेक्स्ट में से यहाँ हमने 3 चैन में से 1 1 डबल क्रोशिया बना लिया। फिर देखिए इस डबल क्रोशिया के नीचे से निकालेंगे। 3 डबल क्रोशिया के बाद हमें नीचे डबल क्रोशिया में से एक डबल क्रोशिया बनाना है। ये हमारा फंदा बढ़ता जाएगा।
और सभी चैन में से हमें 1 1 टाइम्स बनाना है। जो हम डबल क्रोशिया के नीचे से निकालते हैं वो हमारा फंदा बढ़ता जाएगा। देखिए यहाँ पे हमने 3 डबल क्रोशिया बना लिया और जस्ट इसके नीचे से निकालेंगे और देखिए एक डबल क्रोशिया हमारा यहाँ पे बढ़ जाएगा। फिर हम 3 चैन में से 1 1 डबल क्रोशिया बनाएंगे। इन 3 में से हमें 1 1 बनाना है, एक चैन में से 1 डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट में से 1, फिर नेक्स्ट में से 1। फिर यहाँ पे हम इसके नीचे से निकालेंगे। इस तरीके से हमारा एक एक डबल क्रोशिया यहाँ पे फोर्थ बढ़ता जाएगा। 3 के बाद हमारा एक एक डबल क्रोशिया बढ़ता जाता है। फिर हम 3 डबल क्रोशिया के बाद फिर हम इसे नीचे से उठाएंगे और एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम अपना सेकंड रो कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सेकंड रो कंप्लीट कर लिया है इसी तरीके से बनाते हुए। अब हम यहाँ पे स्लिप स्टिच से, सॉरी पहले हमें इस डबल क्रोशिया के नीचे से निकालना है। देखिए यहाँ पे इसके नीचे से जहाँ से हमने इसको शुरू किया था जस्ट उसके पास से ही इस तरीके से। अब यहाँ से हम स्लिप स्टिच कर देंगे ऐसे और हमारा रो कंप्लीट हो गया। अब हम इसका घेरे का थर्ड रो बनाएंगे 3 चैन बना के और इसी चैन में से हमें डबल क्रोशिया बना लेना है ऐसे। फिर नेक्स्ट में से ये हमारे 3 हो गए और एक हमारा यहाँ से हो जाएगा। पहले हमारे 3 डबल क्रोशिया थे, अब हमारे 4 डबल क्रोशिया हो गए। और देखिए जो हमने डबल क्रोशिया बनाया था उसके नीचे से, उसी के नीचे से फिर से हमें बनाना है। इस तरीके से हमारा डिजाइन बनता जाएगा। फिर देखिए 1 2 3 और देखिए 4, एक एक हमारा डबल क्रोशिया इंक्रीज होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। इस तरीके से अपने आप ही बढ़ता जाता है, हमें बढ़ाना नहीं है। यहाँ हमारे 4 हो गए और नेक्स्ट रो में हमारे यहाँ पे 5 हो जाएंगे। देखिए इस तरीके से। फिर नेक्स्ट में से 1 2 3 4, 4 डबल क्रोशिया। फिर देखिए इस डबल क्रोशिया के नीचे से फिर से इसमें से बनाना है जो हमने डबल क्रोशिया के नीचे से बनाया था। देखिए इसी तरीके से हमें अपना रो कंप्लीट कर लेना है और इसी तरीके से हमने इतना बड़ा इसको बना लिया है। ऐसे ही बनाते हुए हमने कोई भी फंदा इंक्रीज नहीं किया, अपने आप ये बढ़ता चला जाता है।
अब देखिए यहाँ से हम दूसरा कलर जॉइंट करेंगे। मैं यहाँ पे इस कलर को जॉइंट कर लेंगे जो हमने चोली पे लगाई है। दोनों कलर को हमें जॉइंट करना है। पहले हम इससे बनाएंगे, नेक्स्ट रो हम इससे येलो से बनाएंगे। देखिए ये हमारा स्काई ब्लू है। यहाँ पे हमें 6 चैन लेनी है। 6 चैन लेने के बाद हमें 2 चैन को स्किप करना है। देखिए इस तरीके से हम 6 चैन बना लेंगे और फिर देखिए 1 और 2 चैन को स्किप करेंगे। थर्ड चैन में से हमें सिंगल क्रोशिया बनाना है ऐसे। और देखिए इस तरीके का लूप बना लेंगे हम। फिर 1 2 3 4 5 6, 6 चैन बनाएंगे और 1 और 2 चैन को स्किप करके थर्ड चैन में से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरीके के हमें लूप बनाने हैं। फिर से हम 6 चैन बनाएंगे, 1 2 3 4 5 6। फिर देखिए 1 और 2 चैन को स्किप करेंगे और थर्ड चैन में से इसको जॉइंट कर लेंगे ऐसे। देखिए इसी तरीके से हमें 6 चैन बनानी है, 2 चैन को स्किप करना है और थर्ड चैन में से हम इसको जॉइंट कर लेंगे। फिर से हम 2 चैन को स्किप करेंगे और थर्ड में से जॉइंट करेंगे। सभी में हमें 2 2 चैन को स्किप करना है 6 चैन बना के और थर्ड में से हमें सिंगल क्रोशिया बनाना है। इसी तरीके से हमें अपना रो कंप्लीट करना है। फिर से 6 चैन बनाएंगे और फिर 1 और 2 चैन को स्किप करना है, थर्ड चैन में से हम इसको जॉइंट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स इसी तरीके से बनाते हुए हम अपना रो कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स मैंने ये रो कंप्लीट कर लिया है इसी तरीके से बनाते हुए और अब हम लास्ट में आ गए। मैंने यहाँ पे 6 चैन बना ली है। अब जहाँ से हमने इसको शुरू किया था वहीं पे देखिए 2 चैन को स्किप करके यहाँ पे थर्ड में से जॉइंट कर लेंगे सिंगल क्रोशिया से। अब देखिए इस लूप में आ जाएंगे हम और 3 सिंगल क्रोशिया बना के इसके सेंटर में आ जाएंगे लूप के ऐसे। अब यहाँ से हमें दूसरा कलर ऐड करना है। देखिए अब हम इस कलर को जॉइंट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने धागे में नोट लगा ली है और यहाँ पे इसके सेंटर में से हमें इसको जॉइंट कर लेना है इस तरीके से। अब देखिए 1 2 3 4 5 6 7, इसमें हमें 7 चैन बनानी है। फर्स्ट में हमने 6 बनाई थी, फिर हम 7 चैन बनाएंगे। येलो कलर से हमें 7 7 बनानी है। देखिए फिर हम इसको इस तरीके से सिंगल क्रोशिया बना लेंगे इसके सेंटर में से। फिर से हम 7 चैन बनाएंगे फिर नेक्स्ट में से यहाँ इसके सेंटर में जॉइंट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से हमें इसको सिंगल क्रोशिया से जॉइंट करते जाना है। 1 2 3 4 5 6 7, फिर यहाँ पे इसमें से जॉइंट कर लेंगे। फिर 1 2 3 4 5 6 7, 7 चैन बना के फिर नेक्स्ट में से जॉइंट कर लेंगे। देखिए इसी तरीके से हम अपना ये रो भी कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने रो भी कंप्लीट कर लिया है 7 7 चैन बना के। अब आगे हम जितनी भी वो बनाएंगे लूप ऐसे हमें 7 चैन ही बनानी है सभी में। अब हम इसको यहाँ पे जॉइंट करेंगे 7 चैन बनाने के बाद। देखिए 1 2 3 4 5 6 7, 7 चैन बना के देखिए यहाँ पे इसके सेंटर में से हमें जॉइंट करना है इसको इस तरीके से। देखिए अब यहाँ से हमें दूसरा कलर ऐड कर लेना है। अब हम इस कलर से बनाएंगे, सेम ऐसा ही बनाएंगे जैसे हमने येलो कलर से बनाया है। 7 7 चैन बना के और उसके सेंटर में से हमें सिंगल क्रोशिया से इसको जॉइंट कर लेना है 7। फिर हम इसके सेंटर में से इसको जॉइंट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से। फिर 1 2 3 4 5 6 7। अब देखिए यहाँ से जॉइंट कर लेंगे। फिर 1 2 3 4 5 6 7, 7 चैन बना के फिर नेक्स्ट में से देखिए इसी तरीके से हमें अपना ये रो भी कंप्लीट कर लेना है और उससे नेक्स्ट हमें येलो कलर से बना के कंप्लीट कर लेना है 7 7 ही। तो हम इतना बना के आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है इतना, और हमारे ये डिज़ाइन के 4 रो हो गए। 2 रो हमने येलो कलर से बनाए हैं, 2 ब्लू स्काई से बनाए हैं। अब हम लास्ट का रो बनाएंगे। इन धागों को कट कर देंगे जॉइंट करने के बाद। लास्ट का रो हम वाइट कलर से बनाएंगे। देखिए यहाँ से एक सिंगल क्रोशिया बना के धागे को कट कर देंगे, दोनों धागों को हम यहीं पे कट कर देंगे और इसके बैक साइड में अंदर ही ऐड कर देंगे क्रोशिया हुक के हेल्प से।
देखिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू गोपाल जी की इतनी ड्रेस बन गई। अब हम लास्ट का रो बनाएंगे, वो वाइट कलर से बनाएंगे। और देखिए यहाँ देखने में कितनी सुंदर लगती है और कितना आसान है इसको बनाना। अब देखिए वाइट कलर को जॉइंट करेंगे हम। मैंने वाइट कलर का धागा ले लिया है और कहीं से भी हम इसको जॉइंट कर सकते हैं, पूरे घेरे में से हम कहीं से भी जॉइंट कर सकते हैं। तो देखिए हम इसको यहाँ से जॉइंट कर लेंगे इस तरीके से, धागे को इसी के अंदर ऐड कर लेंगे ऐसे। यहाँ पे हमने जॉइंट कर लिया। अब इसे नेक्स्ट लूप में से हमें डबल क्रोशिया बनाना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 हमें डबल क्रोशिया बनाना है। फिर हम नेक्स्ट लूप में से एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए इस तरीके से इधर से हमने जॉइंट किया, इसे नेक्स्ट में से बना लिया। अब इसके नेक्स्ट में से बनाएंगे, यहाँ से हमने सिंगल क्रोशिया बना लिया। फिर हम 8 डबल क्रोशिया बनाएंगे। सभी में हमें 8 8 डबल क्रोशिया बनाना है और एक एक में हमें 1 सिंगल क्रोशिया। देखिए अब नेक्स्ट में से यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बना लेंगे ऐसे। देखिए इस तरीके से एक और हम बना के दिखा देते हैं आपको। देखिए इधर से ऐसे 1 2 3 4 5 6 7 और देखिए 8 8 डबल क्रोशिया बना लिया हमने। इसे नेक्स्ट में से सिंगल क्रोशिया बना लेंगे ऐसे। देखिए इसी तरीके से हमें अपना रो कंप्लीट कर लेना है ऐसे ही बनाते हुए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने रो कंप्लीट कर लिया है और बन के ऐसी लगती है हमारी ड्रेस लड्डू गोपाल जी की, काफ़ी सुंदर लगती है देखने में। अब देखिए हम इसको लास्ट में कैसे जॉइंट करेंगे। यहाँ पे मैंने 8 डबल क्रोशिया बना लिया है। देखिए अब जहाँ से हमने इसको जॉइंट किया था, शुरू किया था, इस धागे को जॉइंट किया था, वहीं पे आके हम एक सिंगल क्रोशिया बना देंगे और एक चैन बना के धागे को यहाँ पे कट कर देंगे।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने सभी धागों को कट कर दिया है और बैक साइड में अंदर ही ऐड कर दिया है। और देखिए हमारे लड्डू गोपाल जी की ड्रेस बनके रेडी हो गई। देखने में काफ़ी सुंदर लगती है। आप इसे सभी साइज में बना सकते हो अपने लड्डू गोपाल जी के लिए। अगर आपको और भी बड़ी बनानी है, ये हमारे 5 नंबर लड्डू गोपाल जी की है, 6 को भी आ जाएगी। चोली हमने 5 नंबर की बनाई है, घेरा हमारा 6 नंबर तक के लिए इनफ है। और देखिए घेरे को आप बड़ा करने के लिए जो हमने सेंटर में रो बनाया है डिजाइन से पहले, उसको आप और भी बड़ा कर सकते हो। और फिर लास्ट में हम इस डिज़ाइन को बनाएंगे और लास्ट का रो बना लेंगे। और छोटी बनानी है आपको तो घेरे को हम यहाँ पे 1 2 3 ऐसे हम कम कर सकते हैं। बहुत ही प्यारी ड्रेस है, कितनी भी बड़ी छोटी आप बना सकते हो। अगर आपको 10 और 12 नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए बनानी है तो जो हमने डिजाइन के रो बनाई है इनको आप डबल कर लेना। देखिए 4 रो जो हमारे 4 रो है, 4 रो के बाद हमें इस डिजाइन को बनाना है, फिर हम 4 रो बनाएंगे, फिर इस डिजाइन को बनाएंगे, फिर 4 रो बनाएंगे। इस तरीके से आप घेरे को।